नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज जो हम कहानी देखने वाले हैं दोस्तों, वो जेनी नाम की एक लड़की की कहानी है और ये एक सच्ची कहानी है दोस्तों। वो हमसे ये कहती है दोस्तों कि एक बार मतलब अपने जब वो अपने घर पे थी और उस वक्त उसने दोपहर का जो, जो मतलब खाना वगैरह होता है वो बनाया और उसके बाद वो खाया और वो ये कहते हैं कि वो थोड़ी सी आराम करने चली गई। जब वो मतलब नींद में थी दोस्तों दोपहर को, तब क्या हुआ कि उसके मतलब उसकी जो माँ थी, उसको माँ को उसने तीन साल पहले खोया था और जेनी ये कहते हैं कि हम दोनों मतलब एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, उसकी माँ ने उसके लिए बहुत कुछ किया था और जेनी ये कहते हैं कि उसके जाने के बाद भी मैं अपने आप को संभाल नहीं पा रही थी। वो जो माँ थी दोस्तों, वो उसके अचानक उस वक्त सपने में आई दोपहर के वक्त और उसने उसको कहा कि उठो जेनी, तुम्हारे मतलब घर में तुम्हारा जो गैस है वो लीक हो रहा है, कुछ बड़ी मतलब दुर्घटना हो सकती है, जल्दी उठो, तुम्हें फ़िलहाल उठने की ज़रूरत है और उस गैस को बंद करने की ज़रूरत है। वो कुछ भी समझ नहीं पाई कि आखिर ये सारी चीज़ें क्या हो रही है और वो तब बाद में उसको मतलब अचानक उसकी नींद खुल गई और एक दो सेकंड के लिए उसको यही लगा कि ऐसा ही सपना आया होगा, मेरे मन में भी मतलब वो माँ को लेकर कभी कभी ख्याल आते हैं तो वैसा कुछ सपना आया होगा। लेकिन फिर भी उसका मन मतलब वो कहते हैं कि पाँच मतलब मिनट वो ऐसे ही मतलब बेड पर ही रही और उसने सोचा कि क्या हुआ, ऐसे क्यों कहा वगैरह। और उसके बाद वो ये कहते हैं कि मैंने सोचा कि एक बार मैं जाकर मतलब चेक करके देखती हूँ। तो बाद में जब वो नीचे गई दोस्तों, तब उसका जो गैस था उसके मतलब बटन के यहाँ से वो लीक हो रहा था, कुछ तो प्रॉब्लम हुआ होगा। जेनी ये कहते हैं कि पूरे मतलब ऊपर जहाँ पर सोई थी वहाँ पर इतना उसका स्मेल नहीं आ रहा था, लेकिन नीचे पूरा मतलब गैस का स्मेल आ रहा था। और वो बाद में वो कहती है कि बाद में उसने बटन बंद किया और बाद में टेक्नीशियन को बुलाया। लेकिन वो ये कहते हैं कि ये जो दुर्घटना थी वो बहुत बड़ी मतलब दुर्घटना हो सकती थी और वो मतलब पूरी तरीके से आज भी नहीं समझ पा रही कि उसी वक्त मतलब उसकी माँ कैसे उसके सपने में आई। जेनी ये कहती है कि उसके जाने के बाद वो कभी भी सपने में नहीं आई थी, लेकिन आज कहीं ना कहीं उसकी बेटी के साथ कुछ दुर्घटना हो सकती थी, इसलिए एक माँ कहीं ना कहीं उसको बचाने के लिए आई थी। जेनी ये कहते हैं कि आज मुझे पूरे तरीके से यकीन है कि जो मेरी माँ है शायद वो मेरे सामने मतलब फिजिकली नहीं है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं आत्मा के स्वरूप में वो कहीं ना कहीं हमेशा मेरे साथ है। तो ये जेनी जेनी की जो कहानी है दोस्तों, कहीं ना कहीं हमें यही सिखाती है कि जैसे एक अनीता मूरजानी जी के साथ भी हमने मतलब बात करी थी कि जब बुरा समय होता है तब हमारे जो करीबी लोग हैं वो बहुत बार हमेशा कहीं ना कहीं हमें हमेशा मतलब साथ देने की कोशिश करते हैं। ये जो बात है थोड़ी सी एक्सेप्ट करने में मुश्किल जाती है क्योंकि मैं तो अभी दुखी हूँ उनके जाने की वजह से, कहाँ पर वो मेरे साथ है ऐसे हम कह सकते हैं। लेकिन खुद अनीता मूरजानी जी भी ने कहा है कि जब वो पृथ्वी में मतलब इंसान के स्वरूप में थी तब उसको ज़रा भी पता नहीं था कि उसके जो मतलब करीबी लोग हैं जैसे उसके पिताजी और उसकी एक दोस्त थी सोनी, तो वो उसके कहीं ना कहीं साथ थी। लेकिन जब वो आत्मा के स्वरूप में थी तब उसको पता चला कि जब से मैं बीमार हूँ तब से ये दोनों कहीं ना कहीं हमेशा मतलब मेरा साथ दे रहे थे। जिस तरीके से हमारा कोई एक करीबी इंसान जो बीमार हो, अगर अस्पताल में हो, तो हम जितना हो सके चौबीस घंटे उसके साथ वहाँ पर रहने की कोशिश करते हैं।
तो वैसे ही उनकी जो आत्मा थी वो कहीं ना कहीं हमेशा उनके साथ थी। तो इस तरीके से ये जो जेनी की कहानी है वो भी हमें यही सिखाती है दोस्तों कि हमारे बुरे समय में हमारे जो करीबी लोग हैं जितना हो सके वो हमें हेल्प करने की कोशिश करते हैं, जितना हो सके वो हमेशा मतलब हमारा साथ देने की कोशिश करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे, तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।